Sat Shri Akal and happy Lohri to all my viewers. Friends, Lohri का त्यौहार न केवल पंजाब बल्कि पूरे भारत में बड़े ही धूमधाम के साथ मनाया जाता है। इस दिन लोग घरों में साग, मक्की की रोटी और खीर और बहुत तरह के पकवान भी बनाते हैं। इस दिन बच्चे घर घर जाकर लोहड़ी मांगते हैं और शाम के समय घरों के बाहर लोहड़ी को जलाया भी जाता है। इस दौरान लोग अग्नि में rewri और मूंगफली को डालकर भगवान का आशीर्वाद भी लेते हैं। ये त्यौहार न केवल हिंदू लोगों के लिए बल्कि किसानों के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि इन दिनों गन्ने की फसल की कटाई की जाती है। वहीं गन्ने से gajak और rewri और गुड़ भी बनता है। लोहड़ी का अर्थ है ल यानी लकड़ी, ओ मतलब गोहा यानी सूखे उपले और ड़ी मतलब rewri. लोहड़ी के मौके पर लोग मूंगफली और rewri को इकट्ठा करके चौराहे और मोहल्ले में खुले स्थान पर आग लगाकर जलाते हैं। वहीं कुछ घरों में मन्नत पूरी होने पर चरखा तो कुछ में गोबर के उपलों की माला बनाकर चढ़ाई जाती है। क्या है rewri और मूंगफली जलाने का महत्व, क्या आप सब लोग जानते हैं? नहीं तो चलिए इस पर बात करते हैं। लोहड़ी की आग में gajak और rewri को अर्पित करना बहुत ही शुभ माना जाता है। होलिका दहन की तरह उपलों और लकड़ियों के ढेर बनाकर उसका दहन किया जाता है। माना जाता है इसके आसपास बच्चों को लेकर चक्कर लगाने से वह स्वस्थ रहते हैं और बुरी नज़र से भी बचे रहते हैं। हिंदू शास्त्रों के अनुसार अग्नि में समर्पित की जाने वाली चीज़ें सीधे भगवान तक पहुंचती है, इसलिए इस पवित्र अग्नि में लोहड़ी के दिन rewri, तिल, मूंगफली, गुड़, gajak डाली जाती है ताकि वह सूर्य और अग्नि देव के प्रति आभार प्रकट कर सके। उनसे प्रार्थना की जाती है सारा साल कृषि में उन्नति हो और उनके घर में धन और अन्न की कभी भी कमी ना हो। तो फ्रेंड्स, ये थी कुछ लोहड़ी से जुड़ी बातें। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो और इसकी जानकारी अच्छी लगी होगी। एक बार फिर से मेरी तरफ से और मेरे चैनल की तरफ से happy Lohri to all of you. तब तक के लिए thanks for watching my video till now, bye bye.